studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत और Canada के बीच में जो भी कुछ इस समय हो रहा है, हम सबको पता है कि कैसे Canada के अंदर जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट हैं, टेररिस्ट हैं, उनको Canada शेल्टर प्रोवाइड करता है। मतलब जो लोग भारत को तोड़ने की बात कर रहे हैं उनको एक तरह से पनाह दे रहा है Canada. इसी को लेकर भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो जैसे यहां पर आप देख सकते हो बीजेपी के एक लीडर हैं जय पांडा, जो उड़ीसा से आते हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर Canada इसको कंटिन्यू करता है तो क्यों ना भारत को भी जो Canada के अंदर क्यूबेक को लेकर रेफरेंडम है, जो एक Independence Movement है, उसको हमें सपोर्ट करना चाहिए। तो I am sure कि जब ये Canada भारत का मुद्दा नहीं आया था तो आप में से शायद शायद ही कोई होगा जो Quebec independence को लेकर जानता होगा। तो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल से बताऊंगा, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव के साथ बताऊंगा कि ये आखिरकार क्यूबेक मूवमेंट है क्या, आखिरकार यहां पर जो लोग रहते हैं वो Canada से क्यों सेपरेट होना चाहते हैं। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, हमारा तीन दिन का लाइव UPSC 2024 के लिए जो बैच है उस पर बड़ा सेल आ चुका है। जी हां, थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक आप सबसे कम दाम पर ये जो बैचेस हैं प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी और इंग्लिश में, जिसके अंदर आपको प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है, वो आप ले सकते हैं। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और आप इसके अंदर एनरोल करा पाते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाओगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि भारत और Canada के बीच में जो डिप्लोमेटिक टेंशंस चल रहे हैं, क्योंकि जो खालिस्तानी टेररिस्ट था हरदीप सिंह निज्जर, उसकी मृत्यु हुई थी Canada के अंदर और उसका आरोप कहीं ना कहीं Canada की तरफ से भारत के ऊपर बताया जा रहा है। इसी को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी कुछ लीडर्स जो हैं वो यहां पर कह रहे हैं कि हमें भी क्यूबेक रेफरेंडम को लेकर सपोर्ट करना चाहिए और उनका आर्ग्यूमेंट यह है कि if Canada allows in anti India activities in the name of freedom of expression, क्योंकि आप देखे ही होंगे जस्टिन ट्रूडो बार बार बात करते हैं कि उनके देश के अंदर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और इसीलिए यहां पर जो भी कोई भी कुछ बोल देता है भारत के खिलाफ उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया जाता। तो कहीं ना कहीं उसी को देखते हुए India should also welcome those pushing for the independence of Quebec. और जब मैं क्यूबेक की बात कर रहा हूं, इसकी लोकेशन पहले आपको दिखा देता हूं। ये आप देख सकते हो, ये यूनाइटेड स्टेट्स है, नॉर्थ अमेरिका बेसिकली आप कह सकते हैं लार्जली इसको, और ये रहा आपका Canada. और इसका जो ईस्टर्न साइड है, ये वाला जो प्रोविंस आप देख रहे हो, ये वाला जो, इसी को कहा जाता है क्यूबेक। इसके बारे में मैं आपको और बताऊंगा, लेकिन अभी अगर आप ध्यान रखिएगा, ये जो क्यूबेक आप देख रहे हो ना, यहां पर मेनली आपको फ्रेंच स्पीकिंग पीपल देखने को मिलेंगे, क्योंकि पहले क्या था, Canada जो है वो फ्रांस की कॉलोनी हुआ करती थी। जी हां, इसको और लेके मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, लेकिन ये जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल रहते हैं क्यूबेक के अंदर, वही कहीं ना कहीं इसकी मांग करते हैं कि हमें एक इंडिपेंडेंस देश बनना है। इनफैक्ट अक्टूबर 1995 में, जी हां 1995 में दूसरा एक रेफरेंडम हुआ था जिसमें बहुत कम मार्जिन से, रेफरेंडम आप समझ रहे हो ना, वोटिंग हुई थी कि क्या आपको Canada के साथ रहना है या फिर इंडिपेंडेंस रहना है, ठीक है। तो उस समय बहुत कम मार्जिन से यहां पर जो Independence Movement की वोटिंग है वो हार गई थी। वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कितना वोट पड़ा था कितना नहीं पड़ा था। लेकिन ये जो क्यूबेक है इसके बारे में आपको और थोड़ा सा अच्छे से बताता हूं ताकि आपको थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से भी चीजें समझ में आ जाएं। क्यूबेक जैसा कि मैंने आपको बताया ये ईस्टर्न प्रोविंस है और अगर आप देखोगे पूरे Canada में, ये जो मैप आप देख रहे हो यहां पर टोटल टेन प्रोविंसेस हैं Canada के, दस प्रोविंसेस हैं, जिसमें से जो क्यूबेक वाला है, जैसा कि आप मैप में भी देख पा रहे होंगे, ये Canada का सबसे बड़ा प्रोविंस है, लार्जेस्ट प्रोविंस है और पूरे Canada का जितना लैंड है ना उसका वन सिक्स्थ लैंड अकेले ये क्यूबेक के पास है। तो अपने आप में काफी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। अगर मैं आपको इसको पॉलिटिकली भी बात करूं तो जनसंख्या के मामले में भी अगर आप देखोगे तो Canada में सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो बेसिकली आपको ओंटारियो, क्यूबेक के जस्ट सटा हुआ ये वाला जो प्रोविंस है आप देख रहे हो, यहां पर आपको देखने को मिलेगी। और second largest population basically Quebec के अंदर ही है। तो अगेन इसकी वजह से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके काफी इंपॉर्टेंट शहरों की बात करें, जैसे क्यूबेक जो शहर है ये सबसे बड़ा शहर हो गया। फिर उसी के जस्ट नीचे यहां पर एक और शहर है, आपने अक्सर सुना होगा क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो कन्वेंशंस वगैरह आती हैं, that is Montreal. तो मॉन्ट्रियल भी बेसिकली आपको यहीं पर क्यूबेक के अंदर ही देखने को मिलता है। ये चीज है। अगर हम पॉलिटिकली देखें तो ये काफी इंपॉर्टेंट मायने रखता है, क्योंकि आपको पता है जैसे मैंने आपको बताया सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन है, तो वहां की जो पार्लियामेंट है ना, वहां पर भी देखिए अपर हाउस लोअर हाउस है। जो अपर हाउस है सेनेट कहते हैं और जो लोअर हाउस है उसको हम कहते हैं हाउस ऑफ कॉमन। और हाउस ऑफ कॉमन में आपने देखा होगा रिसेंटली विवाद हो गया था कि जो नाजी सोल्जर है उसको उन्होंने बुलाया था Canada की पार्लियामेंट में हाउस ऑफ कॉमन ने, और उसको अप्रिशिएट किया था। खैर उसको लेकर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। लेकिन हाउस ऑफ कॉमन में भी आपको पता होगा कि यहां पर टोटल 338 सीट्स हैं और जो जस्टिन ट्रूडो की पार्टी है लिबरल पार्टी, उनके पास 158 ही सीट्स हैं, मतलब 10-11 सीट्स कम हैं मेजॉरिटी से। इसलिए ये लोग क्या करते हैं, जो जगमीत सिंह की पार्टी है न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी, इनसे सपोर्ट लेकर जस्टिन ट्रूडो ने अपनी सरकार बनाई हुई है, अदरवाइज उनकी सरकार गिर जाती। लेकिन मैं बात कर रहा हूं यहां पर जो क्यूबेक है, यहां से कितने मेंबर्स चुनकर आते हैं हाउस ऑफ कॉमन के अंदर। तो हाउस ऑफ कॉमन में बता दूं सबसे ज्यादा मेंबर्स तो ओंटारियो से चुन के आते हैं क्योंकि पॉपुलेशन ज्यादा है, और दूसरे नंबर पर आता है क्यूबेक। क्यूबेक से लगभग 78 जो वहां के मेंबर्स हैं हाउस ऑफ कॉमन के, वो चुनकर आते हैं। और इसमें अगर आप देखोगे ना, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है, जो जस्टिन ट्रूडो की पार्टी है क्यूबेक से, वहां से 35 एमपीज चुनकर आते हैं। और जो वहां की एक पॉलिटिकल पार्टी है जो कि क्यूबेक के ऊपर ही फोकस्ड है, मतलब जो पार्टी Quebec Independence Movement को सपोर्ट करती है, वो चाहती है कि वो अलग हो जाएं, वहां से अगर आप देखोगे इस पार्टी का नाम है ब्लॉक क्यूबोकस, ठीक है। ये जो पार्टी है इनका 32 मेंबर्स है हाउस ऑफ कॉमन के अंदर। तो ये आप देख सकते हो यहां पर ब्लॉक क्यूबिकस, ये आपका 32 मेंबर जो हैं ये हाउस ऑफ कॉमन में चुनकर आते हैं। तो पॉलिटिकली भी ये जो एरिया है, ये जो रीजन है क्यूबेक, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं थोड़ा सा आपको और थोड़ा सा पीछे इतिहास में ले जाता हूं ताकि आपको एक लिंक समझ में आ जाए कि लोग यहां पर इंडिपेंडेंस की मांग क्यों करते हैं। देखो, जो हिस्ट्री ऑफ कॉलोनाइजेशन है Canada का, वो बेसिकली स्टार्ट हुआ था 1530 से। आपको पता ही होगा पूरे दुनिया पर अगर दो इंपॉर्टेंट कंट्रीज ने अगर राज किया पूरे दुनिया में, आपको पता ही है, एक तो है ब्रिटेन, अलग-अलग जगह कॉलोनीज बना रखा था भारत में, आपको पता है। वैसे ही फ्रांस भी, आपको पता है ना, भारत के अंदर भी पुडुचेरी कई जगह आप देखोगे तो फ्रांस की भी कॉलोनीज देखने को मिलती है। वैसे ही फ्रांस की जो पहली कॉलोनी थी ना पूरे दुनिया के अंदर, वो एक्चुअली Canada ही थी। जी हाँ, Canada फ्रांस की कॉलोनी हुआ करती थी और 1534 में जैकस कार्टियर उनके द्वारा क्लेम किया गया था कि Canada उनका है, एक तरह से उन्होंने इस Canada के ऊपर क्लेम किया था और फ्रांस एक तरह जो, जो Canada है वो एक तरह से फ्रांस की कॉलोनी बन गई थी। और जो परमानेंट फ्रेंच सेटलमेंट है वो स्टार्ट हुआ था 1608 से। मतलब परमानेंट फ्रेंच सेटलमेंट का मतलब ये हुआ फ्रांस से बहुत सारे जो लोग हैं उनको Canada लाकर सेटल किया गया था। और ये सेटल करने का उन्होंने कारण क्या बताया था, फर ट्रेड। आपस के बीच में जो फर ट्रेड हुआ करता था उस समय वो चला करता था। और लगभग लगभग आप कह सकते हो कि फ्रांस के अंडर में जो Canada है वो लगभग 150 साल तक रहा था। तो 150 साल तक 1534 से लेकर 150 साल तक फ्रेंच कॉलोनी हुआ करता था Canada. और इसीलिए जो मैंने आपको बताया ना, यहाँ पर ये जो क्यूबेक वाला हिस्सा है, यहाँ पर काफी सारे फ्रेंच स्पीकिंग पीपल है और वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि वहीं पर क्यों कंसंट्रेट हो गए हैं। एक्चुअली क्या होता है कि 150 साल तक यहां पर फ्रेंच के अंडर में रहने के बाद जो ब्रिटेन है उसका भी एम्बिशंस जाग जाता है और ब्रिटिश एक्चुअली Canada के ऊपर अटैक कर देता है, मतलब फ्रांस के ऊपर अटैक कर देता है। जैसे भारत में भी आपने देखा होगा कि फ्रांस की भी कई कई सारे जो एरियाज थे, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में युद्ध हुआ था, भारत के अंदर भी आपने देखा तो वो अलग हो गए थे वो। तो यहां पर क्या है कि 1760s में ब्रिटेन Canada के ऊपर अटैक करता है और जो Canada है वो एक तरह से डिवाइड हो जाता है और बेसिकली आपको अपर Canada और लोअर Canada देखने को मिलेगा। मैं आपको मैप के थ्रू समझाता हूं। ये क्यूबेक वाला एरिया आप देख रहे हो ना, जो क्यूबेक वाला ये वाला एरिया है बेसिकली इसको बोला गया लोअर Canada, ठीक है। और यहां पर फ्रेंच स्पीकिंग पीपल कंसंट्रेटेड हो गए। और ये वाला जो ओंटारियो वाला जो एरिया आप देख रहे हो यहां पर, इसको बोला गया अपर Canada, ठीक है। और यहां पर जो ब्रिटिश पीपल हैं वो कंसंट्रेट एक प्रकार से होते हैं। तो लोअर Canada और अपर Canada, इस तरह से ध्यान रखिएगा। और यही है आपका, यही कारण है कि क्यूबेक के अंदर ये जो मैंने आपको दिखाया था मैप, यहीं पर आपको फ्रेंच स्पीकिंग पीपल आज भी ज्यादा देखने को मिलते हैं। और फाइनली 1867 में आप कह सकते हो कि Canada एक तरह से आजाद हो जाता है। ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका एक्ट आता है एक्चुअली, तो उस समय यहां पर ब्रिटेन को आजादी दे दी जाती है ओवरऑल पूरे तरीके से। लेकिन ऑब्वियस सी बात है ना कि जो फ्रांस ने अपना सेटलमेंट किया था, बहुत सारे जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल क्यूबेक के अंदर आए थे, तो वो तो ऐसा है नहीं कि वो चले जाएंगे वापस, तो वो तो वहीं पर रहेंगे, राइट। तो वैसा ही आपको देखने को मिलता है। जैसे साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में आपको ब्रिटेन ओरिजिन के बहुत सारे लोग हैं। इनफैक्ट क्रिकेट टीम वगैरह भी आप देखोगे साउथ अफ्रीका की, तो उसमें आपको ब्रिटेन ओरिजिन के बहुत सारे आपको लोग देखने को मिलते हैं। तो वैसे ही Canada के अंदर भी ऐसा हुआ कि फ्रेंच स्पीकिंग पीपल, ये जो क्यूबेक वाला रीजन है, वो आज भी बड़ी मात्रा में देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन है कि यहां पर इन लोगों में, ये जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल हैं क्यूबेक रीजन में, इनके अंदर Separatism की भावना कैसे आ गई, इंडिपेंडेंस की भावना क्यों आ गई? देखो एक चीज हमेशा याद रखिएगा, पूरे दुनिया में कहीं पर भी जब भी कोई इंडिपेंडेंस की मांग की गई है, कुछ हुआ है, तो बेसिकली जो एक मेन रीजन, रीजन होता है, जो कारण होता है ना, रीजन, उसका यही होता है कि जो सोशल चेंजेस हो रहे हैं, मतलब अगर मान लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, तो कुछ पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ पीपल को अगर वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का फायदा नहीं हुआ तो उनके अंदर एक Separatism की भावना आ जाएगी। अगर उनको सोसाइटी के अंदर लोअर दर्जा दिया जाएगा तो उनके अंदर Separatism की भावना आ जाएगी। कुछ वैसा ही आपको वहीं पर क्यूबेक रीजन में देखने को मिलता है, क्योंकि 1890s के पहले क्या था, जो क्यूबेक वाला रीजन मैंने आपको बताया, यहां पर बेसिकली अगर आप देखोगे तो लोग ज्यादातर रूरल एरियाज वगैरह हो गया, वहां पर एग्रीकल्चर वगैरह करते थे, सीजनल वर्क था, टिम्बर ट्रेड वगैरह हुआ करता था, तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड ही ज्यादातर चीजें हुआ करती थी। आगे क्या होता है, 1890 के बाद धीरे धीरे आपको पता है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस वगैरह भी उस समय चल रहा था, तो उस समय क्या है कि धीरे धीरे डेवलपमेंट आपको क्यूबेक के अंदर बहुत सारे लोग वहां पर आ गए, क्यूबेक में शहरों का डेवलपमेंट होने लगा, वहां पर जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर हो गया, वुड पल्प इंडस्ट्री हो गई, इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट होने लगा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से। तो वहां पर क्या था कि पहले रूरल एरियाज में जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल रह रहे थे, उनको लगा कि उनको शहरों में माइग्रेट करना चाहिए, और वो धीरे धीरे क्या करने लग गए, फ्रेंच स्पीकिंग पीपल वो शहरों में जाने लग गए, नौकरी की तलाश करने लग गए, बेटर लाइफस्टाइल के तलाश में वो शहरों के अंदर जाने लग गए। जैसे आज भी आप देखोगे तो वैसा ही होता है, रूरल एरिया से लोग, अब भारत में भी आप देखिए तो बड़े बड़े शहरों के अंदर आते हैं, मुंबई दिल्ली, ताकि वो अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर सकें। तो वैसा ही कुछ उस समय हो रहा था। लेकिन क्या हुआ कि जब ये French speaking people rural area से शहरों के अंदर गए, तब उनके साथ भेदभाव किया गया एक तरह से। तो वहां पर उनके लिए फैसिलिटीज बहुत कम थी और जो जॉब्स थी ना वो बहुत लो पेइंग जॉब्स हुआ करती थी उन लोगों के लिए। तो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल में एक, एक अलग सी भावना जागने लग गई कि उनको एक तरह से सेपरेट की तरह देखा जाता है, अलग देखा जाता है। और स्पेशली क्या हुआ, मॉन्ट्रियल वगैरह जैसे शहरों में जहां पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट तेजी से हो रहा था, वहां पर अर्बन स्लम्स बनने लग गए। मतलब ये जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल हैं, जब ये शहरों में गए तब इनको अर्बन स्लम्स के अंदर एक तरह से धकेल दिया गया। छोटे छोटे जगहों में बहुत सारे जो लोग रहते हैं स्लम्स वगैरह एरिया में, वहां पर उनको धकेल दिया गया। तो वही कारण है यहां पर धीरे धीरे ये जो Separatism की भावना है डेवलप हो गई और इंडिपेंडेंस की मांग होने लग गई। और यहां पर जो मूवमेंट के ऊपर बिलीव करते हैं, जो लोग आज भी बिलीव करते हैं, उनका ऐसा कहना है कि अगर वो एक अलग देश होते तो यहाँ पर वो इकोनॉमिकली, सोशली और इकोलॉजिकली काफ़ी बेटर कर सकते थे, अपने कल्चर को रिप्रेजेंट कर सकते थे। तो यही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब उसके बाद क्या होता है कि जब Canada के अंदर धीरे धीरे रेफरेंडम है उसकी मांग होने लगती है, तो क्या है कि मैं बीच का बहुत ज़्यादा उसके डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन क्या होता है कि सेकेंड रेफरेंडम, जो लास्ट रेफरेंडम हुआ था ना, मैं उसकी बात कर देता हूँ। जो लास्ट रेफरेंडम हुआ था Canada के अंदर क्यूबेक को लेकर कि क्या क्यूबेक को आजाद होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, ये हुआ था 1995 में, 30 अक्टूबर 1995। और यहां पर क्या था कि क्यूबेक के लगभग 125 इलेक्टोरल डिवीजन्स में वोटिंग हुई थी, लोगों ने वोट किया था और 93% लोगों ने वोट किया था। सोचिए, वोटर टर्नआउट 93% था और टोटल वोट कितने पड़े थे, 47,57,509, इतने वोट पड़े थे। अब इसमें से कितने फेवर में गए, कौन लोग थे जो चाहते थे कि हाँ क्यूबेक को इंडिपेंडेंस होना चाहिए, तो उनकी संख्या आप देख सकते हो, ये है 23,08,000, 23,08,000। और कितने लोगों ने मना कर दिया कि हमें इंडिपेंडेंस नहीं होना है, हमें Canada के साथ ही जाना है, वो संख्या है 23,62,000। जस्ट इमेजिन, सिर्फ 54,000 वोट की वजह से यहां पर जो क्यूबेक का इंडिपेंडेंस है वो रुक गया और इसीलिए आज क्यूबेक जो है वो Canada का ही पार्ट है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि क्या ये जो Independence Movement है क्या आज भी अलाइव है, क्या हम कह सकते हैं, क्या कोई रिसेंट कोई सर, क्योंकि रेफरेंडम तो 1995 में हुआ था। मैं आपको बता दूं रिसेंटली 2022 में एक मेन स्ट्रीट रिसर्च के द्वारा यहां पर एक सर्वे कराया गया था क्यूबेक सोवरेनिटी को लेकर, तो उस समय पता चला कि 33% रिस्पोंडेंट्स ऐसे हैं जो अभी भी चाहते हैं कि क्यूबेक को इंडिपेंडेंस मिलनी चाहिए और 67% लोगों ने कह दिया कि नहीं, हम Canada का पार्ट लेना चाहते हैं। लेकिन यहां पर 2023 में, जी हां, अभी जस्ट फरवरी 2023 में एक और सर्वे कंडक्ट कराया गया था। इस सर्वे में देखिए क्या है, यहां पर बोला गया अगेन 33% लोगों का कहना था कि हमें इंडिपेंडेंस होना है, लेकिन जो 67% पहले लोग कह रहे थे कि हम कि हम Canada के साथ ही रहेंगे, उनकी संख्या में गिरावट आ गई। अब 51% लोग कह रहे हैं कि हाँ हम Canada के साथ रहेंगे और 10% वोटर्स का कहना है कि हम डिसाइड अभी नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो गिरावट हुई है ना कि पहले 67% लोग कह रहे थे कि हम Canada के साथ जाएंगे, अब ये गिरकर 51% हो गया है। इससे अभी भी कहीं ना कहीं एक होप है वहां के लोगों को जो चाहते हैं कि वो इंडिपेंडेंस हो, कि हाँ देखिए यहां पर गिरावट हो रही है Canada के सपोर्ट में, और इसलिए अभी ये जो मुद्दा आया है भारत और Canada को लेकर, इसमें बीजेपी के वाइस प्रेसिडेंट जय पांडा, उनकी तरफ से यहां पर बोला गया है, उन्होंने पूरा ट्वीट किया है इसको लेकर डिटेल में कि अगर Canada इस चीज को कंटिन्यू करता है, खालिस्तानी को सपोर्ट करता है, तो हमें भी यहां पर क्यूबेक जो इंडिपेंडेंस को लेकर सपोर्ट मांगते हैं वो भारत उनको जगह दे सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, आपका क्या सोचना है इसको लेकर, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और ये वीडियो कैसा लगा, क्या आपको सब कुछ समझ में आ गया, लेट मी नो। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो what was the capital of French colony in India, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ।
बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।